जैन्ट्रेंच मेरा नम्बावरामदास और आप देखरें मेरा यूट्यूब चैनल दद्दा की खरी-खरी तो सब कुष्टी जगत की लेटिस्ट डेवलेप्मेंट यह है कि पता चला है और विश्वस्त सूत्रों से उड़ती हुई हवा में खबर नहीं है आपको मालूम है म मैं हवा हवाई बातें नहीं करता आय ओल्वेज गो फॉफर दफेक्ट तो सब जब ग्रिह मंत्री अमित्षाजी से मिलने के बाद हमारे पहलवान जी लोग जब अनुराग ठाकुर से मिले थे तो उनके सामने कुछ शर्तें रखी गई थी और उनमें एक प्रमुख ब्रज ब्रजबूशन सिंग या उनके परिवार का कोई सदस्ची या उनका कोई व्यक्ति कुष्टी संग का अध्यक्ष नहीं होगा मतलब कुष्टी संग में ब्रजबूशन सिंग को हटा दिया जाएगा पूरे पूरे उनके ग्रुप को यह मांग रखी और बड़े अश्चर की बात है कि अनुराक ठाकुर ने इस पर उनको आश्वासन भी दे दिया और वो उस आश्वासन को मान भी गए अच्छी बात है अब आज समाचार मिला है नहीं आज नहीं कल मैं कल से इस पर वर्क कर रहा हूं कि खेल मंत्राले से कहा गया है कि ओपी धनखड भाजपा के शायद प्रदेश अध्यक्ष हैं हर्याना के ओपी धनखड को कुष्टी संग का अध्यक्ष बनाया जाए एन आर चौधरी रेलवे के पुराने रेटायड अधिकारी हैं बड़े अधिकारी हैं और रेलवे प्रोमोशन स्पोर्ट्स रेलवे स्पोर्ट्स प्रोमोशन बोड रस पीबी के डिरेक्टर रहे हैं और स्वेवा निव्रत हो चुके हैं पिछली साल पिछली बार राजस्थान से भाजबा की टिकेट मांगी थी टिकेट फाइनल हो गई थी अंतुसमय में कट गई ससुर्जी शायद भाजबा के कोई मंतरी संत्री कुछ इस टाइप के हैं मतलब तो एनार चौधरी को महासचिव बनाया जाए और एक और पीलवान जी हैं उनको कोशा धक्ष बनाया जाए ब्रजबूशन नहीं रहेगा मिड्डल हम लेते हैं मिड्डल रियाने वाले लगते हैं मिड्डल तो जाट लगते हैं तो कुष्टी का अध्यक्ष ब्रजबूशन सिंग यूपी वाला क्यों है इसलिए कुष्टी का अध्यक्ष हरियाने का होना चाहिए कुष्टी का अध्यक्ष जाट होना चाहिए और यह मैं पहले दिन से बोल रहा हूं जिस दिन यह पहली बार धरना लगा था मैंने का यह फेडरेशन की लड़ाई है तो सब ओपी धनखड अरियाने का जाट एनार चौदरी राजस्थान का जाट जो कोशा देक्ष जो हमारे पीलवान जी हैं जिनका प्रस्तावित नाम है वह भी अरियाने का जाट दरना देने वाले जाट समर्थन देने वाले जाट बोला जब हमें डिल लाते हैं तब तो मारी जाट नहीं होती तब तो कोई नहीं कहता तब तो हम देश की बिट्टी या देश का बिट्टा होते हैं अब हमारी जाट क्यों देखी जा रही है अरे भाई जब जातिवादी सोच के साथ जातिवादी राजनीती करोगे तो जात कोई देखता नहीं है दिख जाती है तो तब ऐसी उल जलूल यह उल जलूल मांग है कि हमारे ब्रज बूशन को अटा दो कुछ तिसंग से हमारे आदमी को जात भाई को अध्यक्ष बना दो अर्याने के को जात भाई को सचिव बना दो महा सचिव जात भाई को कोश अध्यक्ष बना दो मेडल जात का तो अध्यक्ष भी जात का इस सोच के साथ काम किया जा रहा है अब मैं आपको डेवन से बता रहा हूं कि भाईया कुष्टी संग कोई भारत सरकार की लॉंडी बांदी नहीं है। तब WFI भारत सरकार की नहीं है सेविकास। वो एक स्वायत संस्ता है जिसकी पहली शर्त ही यह है। स्वायत होनी चाहिए अपने नेड़ने में पूरी तरह स्वतंत्र होनी चाहिए। तो भारत सरकार WFI के गठन में उसकी एक्जिकेटिव बॉडी के गठन में उसका बहुत सीमित रोल है। यह बात हमारे पहलवान जी लोगों को समझ तो आती है। इसी बात नहीं है। पहलवान लोग अनपड़ हो सकते हैं। उनकी अकल गुटने में हो सकती है। पर उनके समझ उनके जो सलाकार लोग हैं। पता नहीं कौन से पट्टी पढ़ाई है। या ऐसे कौन से आश्वास हैं। या ऐसे कौन से सब्जबाग दिखाए गए हैं। कि उनको लगता है कि नहीं नहीं सरकार तो बहुत पावरफुल होती है। जैसे पिछले चार दिनों से क्या है कि एनर चौधरी ना। सभी जितने भी स्टेट बॉडी नें। प्रेज़गों और सेक्रेडरी सको फोन और रहें। रहे हैं। इस टाइब की बाते कर रहे हैं तो कई लोगों ने उनसे पूछा कि जारे सर कुष्टी का कल्यान तो करोगे उसके लिए चुनाव लड़ना पड़ेगा रहे प्रेजडेंट सेक्रेटरी बनने के लिए तो चुनाव लड़ना पड़ेगा न डबलू एफाई का और उसमें एक स्टेट बॉड़ी आप किसी भी एक स्टेट बॉड़ी के अध्यक्ष महासचे उपाध्यक्ष कुछ कोई एक पता अधिकारी होने चाहिए और उसमें समय की भी एक कैपिंग है कि पिछले इतने समय सहने चाहिए जहां तक मेरी जानकारिया हला कि मैं अगली वीडियो में च पर कुछ समय का है अगर आपको अध्यक्ष मत का चुनाव लड़ना है तो आप किसी भी स्टेट बॉड़ी में आप पिछले एक डेड़ साल ते अध्यक्ष होने चाहिए तो यह दोनों यह लोग नहीं है ओपी धनकड भी एनर चोधरी भी फिर भी इनको लग रहा है कि नहीं सरकार तो इतनी पावर्फुल होती है कि सरकार कुछ भी कर सकती है अब चलिए यह तो भविष्च के घर्त में छुपाए कि अध्यक्ष का चुनाव कैसे होगा यह भविष्च के सरकार इसमें कुछ करेगी कि नहीं करेगी क्या होगा यह भविष्च बताएगा परन्तु पिछले चार महिने से जो घिनवना खेल चल रहा है जंतर मंतर पे और देश में हम तो इसका पोस्ट मॉटम करने बैठे हैं कि तीन मुख्य प्लेयर्ज हैं इस खेल में सबसे पहले तो यह पहलवार जो कि अपना एजंडा लेके अपने वेस्टेड इंट्रेस्ट से कुछ लोगों के भड़कावे में कुछ लोगों के साथ एक नेक्सस बनाकर जंतर मंतर पे बैठ गई और उनका मॉडस एपरेंडी यह था कि वर्तमान एग्जेकेटिव बॉड़ी को बदनाम कर दो जोन सुस्सन के अरोप लगा दो और एक बार जब बदनाम हो जाए तो मतलब चुनाव जीत कर डबलो एफाई पे कबजा नहीं कर पा रहे हो तो जोन सुसन का अरोप लगा के कबजा कर लो पहलवानों का तो यह इस उद्देश के साथ यहां बैठे थे दो पार्टी दौर बन गई एक हर्याने कॉंग्रेस हुड़ा साब एंड फैमिली उसमें कुछ खाप पंचायतों के स्वयम्भू लीडर्स वो जो स्वयम को खाप का अध्यक्ष परदान खुद ही बना लेते हैं मेरा बाप परदान था तो मैं भी परदान हूं और दस बीस लोगों को जुटा के कहीं सड़क गहर के बैठ जाते हैं दमकी देते हैं सरकार को ब्लैक मेल करते हैं समाज को ब्लैक मेल करते हैं उसके बाद किसान निता टिकैत साब चड़वनी साब ये साब वो साब बकल तार देंगे चार लाख ट्रक्टर हैं पच्चस लाख किसान है बैसे दूद देना बंद कर देंगी बंडी तोरी लगनी बंद हो जाएगी खेतों में वो खा मार देंगे देशने नो फार्मर नो फूर्ट ब्लैक मेल हम करेंगे जो खाप कह देगी वो गावा सम्विधान को बत्ती बनाओ और यह स्थान रख लो देश में कानून का निक खाप कर राज चलेगा देश में किसान लीडर जो कहेगा वो होगा नहीं तो हम सिंग्व बाडर गेर लेंगे उदर हुड़ा साब की अर्याने कॉंग्रेस है तो मैंने एक वीडियो में पहले भी बताया था कि भूखा भूखे की डैश डैश कर रहा है इसको अच्छी लोग कहते हैं तो पहले लेंग्विज बहुत खराब है तो भाई देश सी बाश्या बोलनी हो नहीं तो थोड़ी संस्कृति भाशा में बता देता हूं कि शुधा से पीड़ित कोई व्यक्ति यदि शुधा से पीड़ित किसी अन्य व्यक्ति का गुदा भंजन करेगा तो दोनों मूर्चित हो जाएं के तो यहां क्शुधा से तीन चार पार्टियां पीड़ित हैं बूखे मरते बूखा बूखे की तो यहां चार बूखों का सेट है पहले बूखे मारे पहलवान मतलब इतना कुछ समाज ने सरकार ने कुष्टी ने दे दिया पर अभी पेट नहीं बराभी पॉलिटिक्स भी करनी है एक बार उन्पिक होया एक बार मेडल ले लिए तो फिर सारी जिन्दगी हम ही लड़ेंगे पहलवानी करनी नहीं है पर कुष्टी में अमारे ही चले सिक्का एक तो मारे पहलवान जी लोग हैं दूसरा अर्याना कॉंग्रेस दस साल से सत्ता से बाहर है तीसरी खाप पंचायत वो तो है ही स्वयम्भू चौथा किसान नेता तो दीज आर फोर हंगरी पीपल खशुदा से पीड़ित चार पार्टी और दोनों एक दूसरे का गुदा भंजन कर रही हैं बेचारी मर रही है भारतिया कुष्टी तो विनेश फोगाट एंड पार्टी ने फेडरेशन पे कब्जा करने का जो प्लैन बनाया उसमन रहा कि कुष्टी के कट्टा सटा दो यह कुष्टी कोई दाव पे लगा दिया ना पूरी पहल्वानी को दाव पे लगा रख कर दिस्कवरी चैनल पे था वो वीडियो बनाया करता था उसका नाम क्या था मर गया वह उसको श्टिंग रहे वह मचली ने समंदर में काठी वह दंक मार दिया था वह एक बार उसका एक वीडियो आया था कि वह कि मगर मच्छों कि से भरे वे तलाब में अस्ट्रेलिया में कहीं तो अपने दुद्म है बच्चे को करीब एक साल के बच्चे को ऐसे ना वह तलाब में ऐसे दिखा रहा है अपने खुद के बेटे को और एक मगरमच जो है उचल के उस बच्चे को पगड़ने की कोशिश करता है तो वो जल्दी से बच्चे को हटा लेता है और एक आदमी उसका कैमरामन उसकी टीम जो है इस इंसिडेंट को शूट कर रही थी और इसकी बहुत कमफीर बड़ी भयानक आलोचना हुई अस्ट्रेलिया के समाज में और पूरे विश्व में तुम अपने धंदे के लिए अपने एक वीडियो के लिए डिस्कवरी चैनल पर अपने धंदे के लिए अपने दुदुम्होए बच्चे को मतलब एक वो बना रहे हो ना कांटे में पतागे जैसे मचली को लल्चा आए जाता है यह तुम्हारा स्तर हो गया है तिर्फ वीडियो बनाने के लिए तो हमारे पहलवानों ने भारतिये कुष्टी को इसी तरह दाउं पर लगा दिया चारा बनाके यह तो है पहलवानों की और जब पहलवानों न मौका दे दिया वो यह सब करने को त्यारी थे कुष्टी के इजद्दाओं पे लगा दी एक हजार बेटियों के इजद्दाओं पे लगा दी अपनी खुद पहले बोली नहीं नहीं हमारे साथ नहीं हुआ पर जब अब देखा कि अब इस दलदल में तो कूद गए हैं अब सारे मतलब पैरेंट्स की मतलब पूरे समाज के इजद्दाओं पे लगा दी कियो मारे आदमी को अध्यक्ष बना दो और वह आजंडा आ गया नमें कि ओपी दन्खड को अध्यक्ष बनादो एन अर्चवादरी को सचिव बना दो कुष्टी संग का मारे आदमी ने कोशा धक्ष बना दो ये है सब और पिछले चार दिनों से आप पांच दिनों से साक्षी मलेक और विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया के बयान सुने लीजिए चड़ूनी के रफ्तार हुए कुरुक्षेत्र में संफ्लावर सूरज मुखी का मांगते हुए तो साक्षी मलेक ने जो है चड़ूनी को किसानों पर अत्याचार बरदास्ट नहीं किया जाएगा चड़ूनी को रियाग करो और यह देखो किसानों के इतनी निर्मम पिटाई वही है अला कि वह पुरानी पुरानी फोटो थी उसने किसान अंदलन के नाम पर यहां चेफ दी कल खटकर गई थी विनेश्ववाट वहां पे बेरोजगारी और महंगाई और किसान और युवा और महिलाओं का सम्मान और वैसे पॉलिटिकल बाते कर रही थी तो अरे हैं जब आप महंगाई की और बेरोजगारी की और किसान अंदोलन और किसान की आमदनी दुगनी नहीं हुई और MSP दो औरतों की इजद ऐसी जब बाते करने लगें तो दीदार पॉलिटिकल बाते अरे बहिया तुम्हें पॉलिटिक्स कर दी हैं तो खुल के आओ यार यह मोला बेस बना के कॉस्ट्यूम पहन के के में में जिम में मेंको झीडह जिक तो दिखाते हुए पॉलिटइक्स मत करो सदुआ करति हैं कर रहा है वह योग शुर्दा इत कर रहा हैं वरी शाँन कर कर रहा है और दुनिया भर के वो जोत्र में इसे कदर वहां कर रही है बंगाल में और बहुत सारे कितने सारे पुराने स्पोर्ट्समेन है जो पॉलिटिक्स कर रहे हैं और बहुत अच्छे कर रहे है तो रेस्लिंग से रेटार्मेंट लो और करो जम के पॉलिटिक्स करो कोई पॉलिटिकल पार्टी में मेडल बहा दूंगी में यह कर दूंगी यह मत करो और अब आपका एजंडा धीरे धीरे पब्लिक के सामने आ रहा है अब लोगों को अपने आप समझ में आ रहा है कि आपने यह सब किसलिए किया था कि बाकी पंदर तारिक को कि शुकूर की शूचिया लग रही है अरे काली चरन काली चरन हमारे मंदर में सेवक हैं सुब सुब दलिया बना रहे हैं हमिगा चूले पिठोना बन रहा है यह आपको दिखाई दुआ यह लोगो यह देखे खेर सब तो यह है हमारे पहलवानों का आज का कच्च चथा और जगबीर दिंख सिंग दया इंटरनेशनल रेफरी की पोल खोल अभियान चलता रहेगा अगली वीडियो में उनके फिरते पोल खोली जाएगी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में फि